न मे पार्थास्ति कर्तव्यम त्रिषु लोकेषु किंचन नानवाप्तम वाप्तव्यम वर्त एव च कर्मणि। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है भगवद गीता के तीसरे अध्याय का बाईसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, न मे पार्थास्ति कर्तव्यम, अर्थात न मेरा हे पार्थ है कर्तव्य, त्रिषु लोकेषु किंचन, अर्थात तीन लोकों में कोई भी, नानवाप्तम वाप्तव्यम, अर्थात न आवश्यकता है मुझे कुछ प्राप्त करने की, वर्त एव अर्थात न निर्वाह करने की, च कर्मणि अर्थात तब भी मैं और तब भी मैं काम करता हूँ। तो इस श्लोक में श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं कि इस पूरे संसार में या इन तीनों लोकों में, इस पूरी सृष्टि में मेरा कोई भी कर्तव्य नहीं है, न ही मुझे किसी वस्तु की आवश्यकता है और ना ही मुझे निर्वाह करने के लिए किसी की आवश्यकता है, ना मैं कुछ प्राप्त करना चाहता हूँ, किंतु तब भी मैं कर्म करता हूँ। तो पिछले श्लोक में श्री कृष्ण ने अर्जुन को बताया कि जो श्रेष्ठ लोग होते हैं उनका ही अनुसरण जो सामान्य लोग होते हैं वो करते हैं। तो इस श्लोक में वास्तव में श्री कृष्ण जो है वो अपने व्यवहार को बता रहे हैं और उनकी जो इच्छा है वो यहाँ पे यही है कि वो इसके द्वारा अर्जुन को ये बता सकें कि कार्य किस प्रकार से करना चाहिए, और इसीलिए वो अपना उदाहरण अर्जुन को प्रदान कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इन तीनों लोकों में मेरा कोई भी कर्तव्य नहीं है, मुझे भी कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, ना मुझे कुछ प्राप्त करना है, ना मेरे को कुछ प्राप्त करने की इच्छा है, किंतु तब भी मैं कर्म करता हूँ। तो वो यहाँ पे संकेत यही दे रहे हैं कि जो ज्ञानी व्यक्ति है उसको इसी प्रकार से कार्य करना चाहिए। जैसा कि श्री कृष्ण पहले भी बता चुके हैं कि जो ज्ञानी होते हैं वो स्वयं में ही सुखी रहते हैं, वो आत्मसंतुष्ट रहते हैं, उनको बाहरी किसी भी वस्तु की कोई आवश्यकता नहीं होती। तो यदि ऐसी स्थिति है तो आप निश्चित रूप से ऐसा सोचेंगे कि ज्ञानियों को फिर तो कुछ करने की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि वो तो स्वयं में ही संतुष्ट हैं। और श्री कृष्ण ने बोला भी कि उनके कर्म का कोई अर्थ नहीं होता, अर्थात उनको कर्म करने की कोई आवश्यकता नहीं है। किंतु अब वो यहाँ पे स्पष्ट कर रहे हैं कि तब भी वो कर्म करते हैं। अर्थात यदि आप ये समझ जाते हैं कि ये जो संसार है इसमें आपको कुछ मिलना नहीं है, आप वास्तव में स्वयं ही संतुष्ट रह सकते हैं, तो उस स्थिति में यदि आप इस संसार से पीछे हट जाते हैं तो वो वास्तव में एक उचित व्यवहार नहीं होगा। आपको तब भी वास्तव में कर्म करना ही चाहिए। इसको यदि आप दार्शनिक स्तर पर देखें तो आप ऐसे भी देख सकते हैं कि ये जो संपूर्ण सृष्टि है ये अस्तित्व में आई है और इसको चलाया भी जा रहा है, किंतु वास्तव में इसके अस्तित्व में आने का या इसको चलाने का कोई कारण नहीं है। हम कारण ढूंढते हैं, किंतु वास्तव में यदि आप सोचें तो कोई कारण इसका है नहीं। तब भी एक ऊंची सच्चाई वास्तव में इसको चला रही है। तो ये जो बात है वही वास्तव में श्री कृष्ण का व्यवहार है कि उनको वास्तव में इस सृष्टि को चलाने की कोई आवश्यकता नहीं है, उनको वास्तव में सृष्टि के निर्माण की कोई आवश्यकता नहीं है, किंतु फिर भी इस सृष्टि को चलाया जा रहा है ताकि ये जो यज्ञ है ये चलता रहे। तो जो ज्ञानी व्यक्ति होते हैं वो इसी रूप में अपना कार्य करते हैं। वो जानते हैं कि वास्तव में उन्हें कुछ भी कर्म करने की आवश्यकता नहीं है, किंतु तब भी वे कर्म करते हैं ताकि जो ये पूरा संसार है इसमें वो कल्याण को और आगे बढ़ा सकें और जो ये यज्ञ चल रहा है जिसके द्वारा ज्ञान बढ़ रहा है इस संसार में, उसको भी वो आगे बढ़ा सकें। तो यही संदेश है यहाँ पर इस श्लोक में। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए। वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q and A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।